नमस्कार बड़ी बहस 36 गड़ में आपका स्वागत है मैं हूँ विवेक बांडे आपके साथ चुनावी साल है प्रदेश के विदानसवा चुनाव में आपको चीज समय बचा है ऐसे में बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ही अपने चुनावी तयारियों में जुट गई है दोनों पार्टियों में यानि की कॉंग्रेस और बीजेपी में चुनाव को लेकर कॉंफिडेंस और ओवर कॉंफिडेंस का दोर देखने को मिल रहा है जिससे प्रदेश में सियासत भी काफी तेज है गोजपूरी सुपरस्टार और दिल्ली के बीज़पी सांसद मनोस्तिवारी भाजपा की परिवर्तन यात्रा में शामिल होने रायपूर पहुँचे हुए हैं आपको बता दें कि 2023 मुदानसवा चुनाव के लिए भाजपा पूरे प्रदेश में परिवर्तन यात्रा निकाल रही है इस परिवर्तन यात्रा में केंद्र के तमाम बड़े नेता एक एक कर 36 गड़ पहुँच रहे हैं ओवर कॉन्फिडेंस ने ही इनको हर जगा समाप्त किया है 36 गड़ को उसका हक मिलना चाहिए जो भाजपा दे सकती है इधार सांसक बनोस्तिवारी के बयान को लेकर खुद मुक्यमंतरी भुपेश बगेल ने जबाब देते हुए कहा कि भाजपा मान तो रही है कि 36 गड़ म और नौजवान यह कह रहे हैं तो उधर उत्तरप्रदेश की कॉंग्रेस लगातार उधर 36 गड़ मॉडल के साथ ही कॉंग्रेस नजर आ रही है कई बड़ी योजना और सवगात जनता को दी रही है तो आज हम भी इसी मुद्दे पर विस्तार से चर्चा करने जा रहे हैं उससे पहले आपको सियासी वयान बाजियां सुनाते हैं करें मैलाएं और नजवान करें ब्यापारी और उत्यूपति करें 36 गड़ में फिर से कांगर अभी देखिए हम तो कहीं देख रहे थे किसी कारिक्रम में मुख्यमंत्री जी के सामने ही कोई कह रहा था कि आपका ओवर कॉन्फिडेंस आपका एक्सिडेंट कराएगा राजन जनता पार्टी देखिए तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं किसे कॉन्फिडेंस है कौन ओवर कॉन्फिडेंस में हैं बाच 36 गड़ की सियासत की हो रही है तो खास मैमान इस समय चर्चा में हमारे साथ रूपेश दुबे जी कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता हैं बह रवाब आपका होगा पास थी लेकिन विदान सबा चुनाव में इस प्रकार से जाडूप पड़ी उसके बाद इनकी ओवर काइमिडेंस की पाते समाथ हो गई और इनको ओवर काइमिडेंस की पास्तों करने नहीं चाहिए देखिए मनोस्तिवारी की अपने बयादों के हमेशा विवाद अपन इ होने के बाद भी इनके बयाद लगाता जाए जेजिरिवार जी के लिए अनवार जी के खिलाव जिया दिल्ली को थोड़ा सामिल ना करें बाद 36 गड़की करें सवाल केवल एक छोटा सा सवाल ये है कि ठीक है आपके लीडर्शिप मजबूत है बहुत जादा सीटों के साथ 2018 में आए सत्ता बापसी इतने जादा सीटों के साथ सायद ही पिछले 20 साल के इतिहास में तो फिलहाल नजर नहीं आती बाकी की डिटेल में करेंगे बाद पर एक जो सिंबॉल लग रहा है कि बहुत जादा अशानवित हो गई है कॉंग्रेस कॉंग्रेस को लग रहा है कि नब्भे विजानसवा शेत्रों में सत्तर तो हम जीती जाएंगे सत्तर नहीं तो 65 जीत जाएंगे तो पिछली बार के रिकॉर्ड के आज पास भी रहेंगे तो भी बहुत है तो कॉंग्रेस थोड़ा सा मान के चल रही है कि अब वो विजेता है क्या ये बात हमें भी माननी पड़ेगी या थोड़ी सी हमारे जो कयास हैं वो कुछ अलग है विबेक जी देखिए आप लोगों की पत्रिकाइलता आप लोगों की योटेता पर हमको शिपने नहीं करना चाहते लेकिन जिस्टतार थे 36 जड़ में कांग्रेस सरकार आने के बाद किसानों के लिए शिवाओं के लिए महिलाओं के लिए और सिक्षा कर्म सिक्षा सास की से नहीं और सिक्षा कर रहा है और यूजनाओं के लिए विए विदाय के लिए और सबस्क्राइब भाइव सरकार की जो योजनाएं हैं कि योजनाओं से हमने आम जन्ता को लावानित किया है और मिस्ची तुरुप से जब आम जन्ता के बारे में फटा करने जा रहे हैं तो हमें अच्छा प्टिसाथ मिल रहा है और उसी कारण चलिए चोहान सब ऐसा कांग्रेस कह रही है कि साब बीजेपी को तो पहले से ही लग ré précis गडल्ब में बहुत मजबूत इस्तिती में कंग्रेस तभी उग WRahaha के लिए पीजेपी की ओर से इस तरह के बयान आ रहे हैं कि आगए तो कि आगए आफ लोग मानते हैं इतुना मजबूत अवस्था में हैं केड़े इंस समय और वो unmute कर लिजे audio को आपकी आवास हम तक नहीं आ रही है जी बुलिए आपकी आवास हम तक नहीं आ पा रही है चोहन साथ चलिए उसको हम ठीक करते हैं और रुपेज जी से ही continue चर्चा को जारी रखते हैं रुपेज जी आप इसे लख कहिए या टेक्निकल फॉल्ट चर्चा की शुरुवाद आपसे हुई अब चर्चा फिर से आपसे ही चल रही है तो रुपेज जी एक छोटा सा सवाल मेरा ये रहेगा दूर दराज के शेत्रों के लिए आपने बहुत सारी योजनाय लाई ठीक है अब उन योजनाओं के हम चर्चा नहीं करेंगे और एक जो 36 गडिया को लेकर बहुत हम सुन रहे हैं पिछले 5 साल हो गए हम तो यही सुनते आ रहे हैं ये डो चीजें क्या कॉंग्रेस की सरकार को मजबूत और अब आने वाले समय में कॉंग्रेस के वोट परसेंटेस को भ दिखाई है अपनी सरकार में मिश्चित रुप जिये की सब्सक्राइब कांडेस सरकार उफेज बगेर जी के निश्चित में आई उसके पास ग्राफिट और भर्वक्ता को मजबूत करने के लिए आदिवाजी वर्द के लिए और इसकार के हमने बसकर के वनांकर चेत्र में बाजिपा कारेकार में आदिवाजीयों की जमीन को उद्योग के नाख पर ले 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 गे थी उसे हमने वाफिस कराया और सर्भुजा में हमने सर्भुजा विकास राधिकरण बनाया तो सर्वहारा वर्द सभी छेत्रों के लिए किस्वकार देश्चित गर्टी सरकार ने जब जब भी एक तरह से चुकि राजिवितिक पाते हैं अब हम देखे हैं चुहान साथ कितना इस्टिफाक रखते हैं इस बात से जी केस्ट चौहान जी पांडे जी मेरी आवाज आ रही है बुलिए ओवर कॉंफिडेंस जो है वो भारती जनता पाइटी नहीं बोड़ रही है ये जनता ही मतला कॉंफिडेंस दिलाती है जनता ही उनको जब मकारती है जनता जब आपके दर्वाजे पर आती है गोटनों के बलाती है तो उसके बाद भी आप उनकी बात नहीं सुनते हैं ये ओवर कॉंफिडेंस है जब जनता चालिस हजार जनता अनिमित करमचारी तूता मैदान में बैठ के वहाँ पर रहते हैं और आप बात नहीं करने जाते हैं यो आपका ओवर कॉंफिडेंस है आपके इंटर्नल सर्वे में पांडे जी आप 37 विधायक्स हार रहें इनके इंटर्नल सर्वे में और प्राइवेट जो पत्रिगा ने सर्वे निका रहा था उसमें 6-6 प्रतिशत लोगों ने ऐसा बोला कि हम अग अपना जन्द पर दिदी बदनना चाहते हैं 66 प्रतिशत लोग रहे हैं उसके बावजूर भी आप उसमें तवज्जू नहीं देते हैं उसको नेगलेक्ट करते हैं यह आपका और आपने गोजना पत्र में शराब बंदी की बादा किया और उसके बाद आप 5 साल तक आप शराब बंदी नहीं करते हैं उसके बाद आप बोलते हैं कि जन्दता का हमारे पर समाधान है यह ओफ उवर कॉंफिदेंस है आपने आउटसोर्टिंग रोकने की बाद की आपने रोका नहीं, यह आपका overconfidence है आपने animate करमचारियों को nimit करने की बात कही और एक को भी animate नहीं किया यह आपका overconfidence है आपने पीस्टी गोटाले में 15-18 लोगों को अपने ही लोगों को जगा दी मतलब जन्ता को जन्ता ना समझते हुए यह आपका overconfidence है आपने दो सो फुट पार्क का बात बोड़ी और एक भी फुट पार्क नहीं को ला यह आता हो और कॉन्फिडेंस है। आप भी हमको वोड़ देंगे यह आपकी ओवर कॉन्फिडेंस की बात है। आपकी ओवर कॉन्फिडेंस की एक और कहानी है। जो कि आपने तीन गार्जिसाबाद पांतद बहर से लिये और यहां के लोगों को मुका नहीं दिया। आपकी ओवर कॉन्फिडेंस की और एक कहानी है। आपने ओवर कॉन्फिडेंस की कहानी है। आपने अपराद को रोकना ही नहीं चाहा। आपने मुक्यमंत्री जी डैरेश्ट तोर पे स्वास्त मिभाग में और ग्रीव मंत्राले में आप हस्तक शेष करते रहें। ग्रीव मंत्री को तबज्यू नहीं दिया, स्वास्त मंत्री को तबज्यू नहीं दिया। यह आपकी ओवर कॉन्फिडेंस की बात है। आपने ओवर कॉंफिडेंस के कारण आपने ऐसा जंता को जंता नहीं समझा, बादे को बादा नहीं समझा, आपने बादा छिला दी थी, आपने जिला दोशना चाहिए पांडे जी और जिले में आपने चॉलिस से पैतालिस करोड रुपे की जाना चाहिए था जिले में, वहा चुनाव जीताएगी तो यह आपकी ओवर कॉंफिडेंस चली आपने बहुत सारे एक आएक बहुत सारे आरोप लगा दी हैं और एक बार हम रुपेज जी का रुख करते हैं रुपेज जी सौगातें आपने गिनाई आरोप चुहान साथ ने गिना दी आने भारती जनता पार् उसी बात को फिर से कह रहे हैं ओवर कॉंफिडेंस वाली बात याने वही विशाए एक बार फिर से आ लिया है पांडे जी चौहान जी के बातों से इस पर लिखित होता है चौहान जी भाज़पा के जो क्येट है उसको सून करके आए हैं या फिर क्येट को चला रहे हैं इनके पास ओवर कांफिडेंस और जो जनता के लिए जो काम किये हैं उनमें इसको समझने की जरूरत है भाजपा क वह और पूरी बाज़पा को किस प्रकार से आब जनता के लिए काम किया जाता हैं हम ने आवाज योजिना प्राग्म किया हम सब्सक्राइब भाजपा के विध्या और जूड़े आरोपर पर ना जा करके हम दिरलतर आम जलता की सेवा करके आम जलता को हितगराईयों को लाप देने का काम कर रहे हैं हम कहीं भी अतिवी स्वास में या आजकरी स्वास से लबरे नहीं हैं क्योंकि हम जन्ता की सेवा पर बरोफा करते हैं और भाजपा के लोग परिवर्तम यासरा निकाल करके बार के मेताओं को बुला बुला करके अपनी बीड़ी घटा करने के लिए एक नोटन की रुपी जो करने की आत्रा निकालें और वो कम से कम काज़ देंस की बाक ना करें 15 वर्सी कारेकाल को भाजपा दीजिए विश्वास और अतिविश्वास में ब्याक्यास करने भी अतपल है और दिश्चित रूक से च्टित गड़ में कांग्रेस की सरकार इस पतार बिदन परोसे की सरकार परोसे यांत्राइए परिवारतन यात्रा को 36 गड़ में जनता का सयोग मिल रहा है पंडे जी बिलकुल मैं आपकी बात का जवाब दूँगा और एक कुशन मेरे अभी अभी जहन में आया है कि बाहर के लोगों को आमने बुला के और चत्तिजगर के नेताओं को बोलने का साहथ नहीं तो अभी अभी मेरे जहन में आया है मेरे को ऐसा लगता है कि राहूल गांधी और प्रियंका गांधी और इनका मलिका जिन खरगे जी मेरे ख्यार से नहीं पर से पैदाईश है उनकी चत्तिजगर से वो बाहर के नहीं है सवगात की बात की तो राहूल गांधी जी अपने जीजगर सवगात की बात की जेव से निकाल के पैसा देने हाँ तो इस पर हम ना जाएं देखिए यह बहुत प्रैक्टिकल सवाल है आपको भी पता है जंता का ही पैसा होता है थोड़ा सा मेरा जो एक छोटा सा सवाल था आप प्रप्या उसका जवाब दें और रुपेज जी के जो सवाल का आपको जन्म देते हैं मुझ्दे ही परिवर्तन को जन्म देते हैं और इसी दिए परिवर्तन याक्रा हो रही है क्योंकि यह परिवर्तन कौन चाहता है यह परिवर्तन सबसे पहले जन्ता चाहती है जैसे परिवर्तन चाहती है वो यहां की रोड़ों परिवर्तन चाहती है जो उसमें चाहती है जो इंडस्टलाइजेशन नहीं हो पारा है पांस सालों में उसमें परिवर्तन चाहती है ACB, Anti-Correction Bureau पिछले पांस सालों में एक भी केस आपने होने नहीं दिया लगाम नहीं लगाई उसमें अपने नौकर शाहियों में परिवर्तन इस चीज के लिए चाहिए परिवर्तन एक्चरी जनता को चाहिए और उसका उसकी जुवान बन के उसका मुख बन के भारती जनता पारटी उस यात्रा को बना दो अब परिवर्तन यात्रा क्यों है और परिवर्तन यात्रा तो एक जनता से जूड़ी हुई है और क्लियर कट मैसेज है हमारा क्लियर कट मैसेज है कि केंडर सरकार क्या दे रही है और राज़ी सरकार में आपको क्या नहीं दिया है जनता को जागरुप कराना ही हमारे यात्रा क और जन्दा का साथ मिल रहा है इसमें बिल्कुल 100% मिल रहा है आप खुब देखिए अजारों वीडियो आप देख लिए हाजारों अक्बारों में देख लीजे और ये जो मीडिया का साथ मिल रहा है और मीडिया ने जो coverage दिया हुआ है मैं धन्यवाद देना चाहता हूं आप चैनल के तुरू मीडिया को उन्होंने परिवर्तन यात्रा को बहुत अक्षे से दिखाया कि सच्चाई दिखाई कि कहां कहां से गुजर रही है और कितना उनको प्रतिसाद मिल रहा है यह पूरी मीडिया में है हमारे को बोलने कि आउशक्ता नहीं है मीडिया आईना है इस दूसरी बार, परिवर्तान इस वज़े से चाहिए की आप जन्ता को जन्ता नहीं समझते हैं में इस तब भी लाई गए थी जब 2007 में उस तरही कर रहे थी। उस समें भी परिवर्तान यात्र आय थी और लगा ता सी बार आशिर्स अइंद्धड या तुज्क्न परिवर्तन यात्रा लोगों को जागरूप करने के लिए और लोग उससे अटाइच हो रहे हैं आप देखिए कितना महौल बदला हुआ है आप सोशल मेडिया उठा के लेखिए आप ट्वीटर रेंडल लिए उठा के लेखिए इस परिवर्तन यात्रा से सबसे बड़ा लाप बनिया वो कहां पर है अभी धान की बात करते हैं दान की बात अभी बात करते हैं तो उसके बात परिवर्तन यात्रा लोगों को और क्लियर हुआ जगरूप हुए कि 80% पैसा को केद्र सरकार दे लिए तो आप अपने सेरत क्यों मांद रहे हैं यह मैंने ही कहता हूं सदन में जब पूछा गया और मांत जी से तो मांत जी ने जवाब दिया कि 50,000 करोड रुपिया केंद्र ने दिया है और 11,000 करोड रुपिया अभी तत के बुग्दान में राच्च सरकार ने दिया है धान के लिए जी चलिए अब समय की भी एक मिश्ची ताउधी होती है बहुत बह जी आपका आप दोनों मेहानों का हमार्चा चर्चा में जुड़ने के लिए धन्यवाद भारती जन्ता पार्टी की परिवर्तन यात्रा और कॉंग्रेस पार्टी की सौगातें जिस पर हम बात कर रहे थे 36 गड़ जहां पर 2018 के चुनाव में बूपेश पघेल और टियस सिं में और कॉंग्रेस में फिर भूपेश पघेल बुक्तिमंत्री बने भूपेश पघेल सरकार किसानों के लिए अच्छे से अच्छा कारे करने का दावा कर रहे हैं लेकिं दूसरी तरह भारती जन्ता पार्टी हैloe परिवर्तन यातरा के जरिये जन्ता के बीच में जा रहे ह कह रही है कि बहुत कुछ अब जनता को बदला लेना है लेकिन कहा नहीं जा सकता कि इस चुनाओ में एक्जेक्ट परिडाम क्या होगा बड़ी बहस में फिलाल के लिए इतना ही मुझे आने विवेक को दीजे इजादत ममश्कार